पिछले पाँच सालों में हज़ार से ज़्यादा Ecommerce Website में काम करने के बाद आज मैं आप सभी को दस ऐसे टूल्स बता रहा हूँ जो आपकी Ecommerce Website को ग्रो कर सकते हैं, जो आपके रिटर्न्स को कम कर सकते हैं, जो आपकी मार्केटिंग तेज़ी से कर सकते हैं, जो आपके कस्टमर्स को रिटेंशन कर सकते हैं और जो अल्टीमेटली आपके Ecommerce business को एक ब्रांड बना सकते हैं। Hello everyone, I am Lakshit Sethiya and you are watching Social Seller Academy. कोई भी मुझसे पूछता है Ecommerce business ग्रो किस तरीके से होता है, प्रॉफिटेबल किस तरीके से जाता है, तो मैं सिर्फ एक ही चीज़ बोलता हूँ कि जब आप पूरे सिस्टम को ऑटोमेट कर सको, क्योंकि that's when आप अपने पूरे बिजनेस को ऑटो पायलट पे रन कर सकते हो। और ये ऑटोमेशन होता है टूल से, सॉफ्टवेयर से, जो बहुत सारे आज की डेट में मार्केट में है, लेकिन आज भी लोगों को नहीं पता कि कौन से सॉफ्टवेयर्स और टूल्स Ecommerce Business के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जब भी आपकी ग्रोथ पॉसिबल है। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को दस ऐसे टूल्स बताऊंगा जो मैं यूज़ करता हूं और अपने क्लाइंट्स की वेबसाइट्स के लिए भी यूज़ करता हूं। जो सबसे पहला टूल है ये है शॉपिफाई। शॉपिफाई एक global e commerce website builder tool है। इस टूल से आप अपने खुद की Ecommerce Website बना सकते हो और इसी टूल के अंदर बहुत सारे अलग-अलग टूल्स और सॉफ्टवेयर्स का इंटीग्रेशन भी है। तो शॉपिफाई से ही जाके आप अपनी खुद का Ecommerce Website बना सकते हो, अपने डोमेन के साथ कनेक्ट कर सकते हो और सिर्फ कुछ ही समय में अपने खुद का स्टोर लॉन्च कर सकते हो। बस एक इसका थोड़ा नेगेटिव पॉइंट है कि शॉपिफाई थोड़ा महंगा है। आपको लगेगा कि इसका प्लान दो हज़ार रुपये महीना या पाँच हज़ार रुपये पर मंथ में मिल जाएगा, लेकिन जब आप इस पर और टूल्स ऐड ऑन करोगे तब अल्टीमेटली आपका पर मंथ का कॉस्ट 25 से लेकर के पचास हज़ार रुपये पर मंथ तक के आ जाएगा। इसके अलावा अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो शॉपिफाई एकदम सीमलेस प्लेटफॉर्म है। अब शॉपिफाई के साथ साथ हमने भी अपने खुद का सोशल सेलर का एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जहाँ पे आप बस एक हज़ार रुपये पर मंथ में अपनी खुद की वेबसाइट बना सकते हो। तो अगर आपको ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं आता, आपको एक ही दिन के अंदर चालू करना है, तो आप सोशल सेलर के पास आके हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू अपनी खुद की वेबसाइट बना सकते हो। आपको कुछ इस तरीके का अपने खुद का डैशबोर्ड मिलेगा और कुछ इस तरीके की अपनी अलग-अलग टाइप की वेबसाइट मिलेगी जिसको आप अपने ही तरीके से पूरा कस्टमाइज कर सकते हो। स्पीड की बात करूँ तो दोनों ही प्लेटफॉर्म स्पीड है। हम सोशल सेलर में यही ट्राई कर रहे हैं कि शॉपिफाई से सस्ता और इजी टू यूज एक वेबसाइट बिल्डर प्लेटफॉर्म डेवलप करें, ताकि आप में से लोग जिनके पास कम इन्वेस्टमेंट है वो अपनी खुद की वेबसाइट लॉन्च कर पाए। अब एक वेबसाइट पे दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है शिपिंग या फिर लॉजिस्टिक इंटीग्रेशन, और इसके लिए अब एक जबरदस्त प्लेटफॉर्म आ गया है जिसका नाम है Shipway. Shipway एक A I based shipping aggregator platform है। यहाँ से आप कोरियर आगे अपने कस्टमर्स के लिए लगा भी सकते हैं। Shipway को आप शॉपिफाई से भी कनेक्ट कर सकते हो, Shipway को आप सोशल सेलर के प्लेटफॉर्म से भी कनेक्ट कर सकते हो। अगर आप व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पे भी सेल करते हो तो Shipway पे आगे कोरियर लगा सकते हो। रिटर्न भी पिकअप करवा सकते हो Shipway से। जो भी आप कोरियर लगाओगे आपको उसकी ट्रैकिंग लिंक मिल जाएगी। सिर्फ यही नहीं, ट्रैकिंग लिंक से आपका कस्टमर जाके प्रोडक्ट की डिलीवरी को री अटेम्प्ट भी कर सकते हैं। आपको पता है ना, ई कॉमर्स में जो सबसे बड़ा लॉस होता है वो होता है आरटीओ का। आरटीओ मतलब होता है रिटर्न टू ओरिजिन, यानी कि आपने किसी को कैश ऑन डिलीवरी में पार्सल भेजा और वो पार्सल आपके पास रिटर्न आ गया, और इसकी रिपोर्ट को हम बोलते हैं एनडीआर, नॉन डिलीवरी रिपोर्ट।
इसी चीज़ के कारण आपको डबल पैसा लगता है। एक तो कोरियर भेजने का पैसा लगता है, प्लस कोरियर जब रिटर्न आ जाता है तो आपको रिटर्न का भी पैसा लगता है। जितना आपका आरटीओ कम होगा उतना ज़्यादा आपका प्रॉफिट बनेगा। इसीलिए आपके पास एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए जो आरटीओ को कम करे। Shipway में बहुत सारे ऐसे अलग अलग टाइप के फीचर्स हैं जो आरटीओ को 30 परसेंट तक के कम कर देते हैं। जैसे कि जैसे ही कोई कोरियर ट्रांजिट पे जाता है, ऑटोमेटिकली कस्टमर को ईमेल आ जाता है, एसएमएस आ जाता है, व्हाट्सएप आ जाता है। सिर्फ यही नहीं, ऑर्डर के हर एक स्टेज में कस्टमर को अलग अलग टाइप का व्हाट्सएप मैसेजेस आ जाता है ताकि कस्टमर को पता रहे कि एग्जैक्टली उसका ऑर्डर कहाँ पे है, ताकि कस्टमर आपका ऑर्डर पिक करना कभी भूले ना। इनके पास एक फीचर है जिसमें आरटीओ का फ्रॉड डिटेक्शन भी हो जाता है, यानी कि जिस नंबर से बहुत सारे फ्रॉड ऑर्डर्स आ रहे हैं ये उन नंबर्स को ब्लॉक करके रखते हैं ताकि आपकी वेबसाइट में अगर फ्रॉड ऑर्डर आए तो आप उससे बच पाए। हर कोरियर पार्टनर के साथ वेट डिस्प्यूट होता है, यहाँ पे आपको वेट डिस्प्यूट लेने की दिक्कत नहीं है। Shipway में जब आप लॉगिन करते हो तो आपको एक की अकाउंट मैनेजर मिलता है जो आपको बिजनेस को इंटीग्रेट करने में और ग्रो करने में हेल्प करता है। आपको इंश्योरेंस मिलता है, आपको एनडीए के लिए मैनुअल कॉलिंग मिलती है, आपकी कस्टमर को स्मार्ट व्हाट्सएप मैसेजेस आते हैं जहाँ से मैसेज से ही कस्टमर अपना डिलीवरी का जो लोकेशन है वो चेंज कर सकते हैं। और तो और अगर उसको रीअटेम्प्ट कराना है कोरियर को तो वो भी व्हाट्सएप पे क्लिक करके पॉसिबल है। यहाँ पे आपको एक प्राइवेट एनडीआर डैशबोर्ड मिलता है ताकि आप अपने आरटीओ को और रिटर्न्स को कम से कम तक के लेके आ पाओ और यहीं से ही आप अपने कोरियर की पूरी परफॉर्मेंस देख सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज एक ई कॉमर्स में जो सबसे बड़ा लॉस होता है और सबसे ज़्यादा प्रॉफिट भी होता है वो इसी चीज़ के कारण होता है कि किसी का आरटीओ या रिटर्न ज़्यादा होता है और किसी का आरटीओ रिटर्न्स कम होता है। कम होगा तो आपका प्रॉफिट बढ़ेगा, ज़्यादा होगा तो आपका प्रॉफिट कम होगा। तो ये टूल आपको हेल्प करता है हर जगह इंडिया में शिप करने के लिए, आरटीओ कम करने के लिए और तो और स्मार्टली अपने बिजनेस की लॉजिस्टिक को मैनेज करने के लिए। Shipway की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दूंगा, जितने भी टूल्स बता रहा हूँ सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन पे दूँ, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। एक वेबसाइट में तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है पेमेंट गेट अवे, और पेमेंट गेट अवे में आते आते तक के बहुत सारे लोग ड्रॉप हो जाते हैं, बहुत सारे लोग पूरी इन्फॉर्मेशन को फिलअप नहीं करते। और आजकल स्पेशली इसी चीज़ के लिए चेकआउट फॉर्म्स आ गए हैं। बहुत सारी ऐसी कंपनियां आई है जो अपने खुद का पूरा चेकआउट का फॉर्म देती है, जैसे रेजर पे का मैजिक चेकआउट। ये भी एक बहुत अच्छा टूल है, यहाँ से आप इजीली अपनी वेबसाइट पे इंटीग्रेट कर सकते हो। कस्टमर को पहले अपना व्हाट्सएप नंबर डालना होता है, फिर अपना एड्रेस डालना होता है और रेजर पे क्या करता है, ईजिली उस डेटा को स्टोर कर लेता है। फिर आप दूसरी वेबसाइट पे जाते हो जहाँ पे अगेन रेजर पे चेकआउट लगे रहते हैं, तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन फिल आउट नहीं करनी पड़ती, वहाँ पे आपका पूरा डेटा ऑटोमेटिकली सेव होता है और आप बहुत ईजिली चेकआउट प्रोसेस कर सकते हो। पहले क्या होता था, हर वेबसाइट पे जाना पड़ता था, आपको एड्रेस डालना पड़ता था, आपको पिन कोड डालना पड़ता था। अब ये चीज़ चेंज हो चुकी है। रेजर पे चेकआउट के अलावा भी और भी बहुत सारी सर्विस है जैसे ई कॉम थ्री सिक्सटी है, जैसे मोबीक्विक है, जैसे गोक्विक है, जैसे शॉपफ्लो है। लेकिन मेरी नज़र में रेजर पे चेकआउट एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन है। अब कोई इंसान अगर चेकआउट तक के आता है और अगर वो प्रोडक्ट नहीं बाय करता है तो वहीं से ही उसको एक ऑटोमेटेड मैसेज भी आपकी तरफ से चले जाता है व्हाट्सएप पे। तो पेमेंट गेटवे के लिए यूज़ कीजिए रेजर पे और चेकआउट के लिए यूज़ कीजिए रेजर पे चेकआउट। चौथा टूल है दोस्तों जिससे आप प्रोडक्ट रिसर्च कर सकते हो। प्रोडक्ट रिसर्च करना बहुत इंपॉर्टेंट है, जब भी आपको पता चलता है कि मार्केट में कौन से नए प्रोडक्ट्स आए हैं और आपके कॉम्पिटिटर किस तरीके से प्रोडक्ट की एड चला रहे हैं, मार्केटिंग कर रहे हैं। जो पहला टूल है उसका नाम है माइनिया। माइनिया पे आप जाके इजीली जो टॉप के विनिंग प्रोडक्ट्स है जो कि बहुत ज़्यादा चल रहे हैं उसको सर्च कर सकते हो। ये है माइनिया का प्लेटफॉर्म। यहाँ पे आप प्रोडक्ट पे जाइए, प्रोडक्ट में आपको दिख जाएंगे कौन-कौन से ऐसे प्रोडक्ट है जो बहुत अच्छे ई कॉमर्स में चल रहे हैं। रिसर्च करने के लिए ये टूल बेस्ट है। यहाँ पे जाइए, सिंपली करेंसी पे जाइए। करेंसी में जैसे आप इंडियन रूपी सेलेक्ट कर लीजिए, अप्लाई नाउ. तो यहाँ पे इंडिया ऐसे वेबसाइट चल रहे हैं जो इंडिया रूपी पे है। फिर यहाँ पे टारगेट ऑडियंस पे जाइए, कंट्री सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे आप इंडिया सेलेक्ट कर सकते हैं। कहाँ है ये रहा इंडिया, यहाँ पे आप अप्लाई कर दीजिए। अब आप देख सकते हो आपको ऐसे ही प्रोडक्ट दिखेंगे जो इंडिया में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जिनकी एड्स बहुत अच्छी चल रही है, जिनकी सेल्स बहुत अच्छी आ रही है। और आपको अगर इनकी वेबसाइट देखना है तो वो भी जाके देख सकते हो। जैसे ये एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, यहाँ पे सी प्रोडक्ट पे गए तो आपको इनकी वेबसाइट पे दिख गई। तो बहुत सारे ऐसे इंडिया में स्टार्टअप्स हैं, अलग-अलग टाइप के प्रोडक्ट्स हैं जो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। आपको नए-नए टाइप के प्रोडक्ट मिलेंगे और इन प्रोडक्ट को आप इंडिया मार्ट पे खोजोगे तो आपको इनके सप्लायर्स भी मिल जाएंगे। अब दोस्तों आज की डेट में एक वेबसाइट पे व्हाट्सएप इंटीग्रेशन का होना बहुत ज़रूरी है। आधे से ज़्यादा सेलिंग क्योंकि व्हाट्सएप पे ही होती है। जितनी बड़ी कंपनियां हैं, मेक माई ट्रिप, गो आई बी बो, ओयो, ये सारी WhatsApp Marketing का यूज़ करते हैं आगे कस्टमर्स के साथ एंगेजमेंट करने के लिए, इनवॉइस भेजने के लिए, आ, अपना कैटलॉग भेजने के लिए, अपना कोई नया ऑफर आया है ये सारी चीज़ सेंड करने के लिए। तो व्हाट्सएप इंटीग्रेशन का होना ज़रूरी है, ठीक है। तो व्हाट्सएप इंटीग्रेशन के लिए हम यूज़ करते हैं इंटरैक्ट को। इंटरैक्ट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ से ईजिली आप व्हाट्सएप एपीआई को कनेक्ट कर सकते हो। पहले आपको क्या करना होता है, पहले आपको व्हाट्सएप एपीआई के लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है फेसबुक में, ठीक है। अपने फेसबुक बिजनेस मैनेजर पे जाके व्हाट्सएप एपीआई आप रजिस्टर करते हो। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस रहता है इसमें, आपको एक नया नंबर चाहिए रहता है व्हाट्सएप के लिए, फिर आपको एक नई अपनी खुद की वेबसाइट चाहिए रहती है, फिर आपको जीएसटी सर्टिफिकेट अपना चाहिए रहता है। तब कहीं जाके ये वेरीफाई करके फेसबुक क्या देता है आपको, फेसबुक आपको व्हाट्सएप बिजनेस एपीआई देता है। एक बार आपके अकाउंट को वेरीफाइड हो गया, एक बार आपके अकाउंट को एक्सेस मिल गया, तो आपके फेसबुक अकाउंट को हम कनेक्ट करते हैं इंटरैक्ट के साथ और इंटरैक्ट में आपका व्हाट्सएप एपीआई प्लेटफॉर्म चालू हो जाता है। यानी कि पूरा व्हाट्सएप को आप इंटरैक्ट के इस प्लेटफॉर्म के साथ पूरा मैनेज कर सकते हैं। देखिए हमारा पूरा जो व्हाट्सएप है, आप अगर जाएंगे सोशल सेलर का व्हाट्सएप अगर आपने देखा होगा तो वो कुछ इस तरीके के व्हाट्सएप से पूरा मैनेज होता है। यहाँ पे पूरी हमारी टीम मेंबर है जो इस व्हाट्सएप को you know मैनेज करती है। पूरा हमारा ऑटोमेशन यहाँ पे सेटअप है। जो भी कस्टमर क्वेश्चन पूछता है उसका ऑटोमेटिक रिप्लाई चले जाता है। किसी भी पर्सन को मैनुअली टाइप करके रिप्लाई नहीं करना पड़ता। और इस प्लेटफॉर्म से मैं बल्क व्हाट्सएप मैसेजिंग भी कर सकता हूँ। अगर आपको भी अपने खुद का एपीआई अप्रूवल करवाना है, अपने खुद का व्हाट्सएप ऑटोमेशन सेट करना है, तो आप हमारी टीम को इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी टीम इस चीज़ को करने की सर्विस भी देती है। छठवें नंबर में जो टूल है दोस्तों, ये है एसएमएस मार्केटिंग के लिए टूल। एसएमएस मार्केटिंग आज भी किसी भी सेल्स को ग्रो करने में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती है, क्योंकि एसएमएस मार्केटिंग से ना सबसे पहले नोटिफिकेशन लोगों को मिल जाती है। इसके लिए हम अपने खुद का एक प्लेटफॉर्म हमने डेवलप किया है एसएमएस मार्केटिंग के लिए, जिसमें हम बिना डीएलटी यूज़ किए वर्चुअल नंबर के थ्रू बल्क में एसएमएस कर पाते हैं। ये चीज़ें पहले पॉसिबल होती थी, अभी पॉसिबल होना बंद हो गई थी क्योंकि डीएलटी का एक रूल आ गया था। बट हमने पूरा अपने खुद का सिस्टम बनाया है जिससे अब वर्चुअल नंबर के थ्रू आप बल्क में एसएमएस कर सकते हो। तो अगर आपको हमारे खुद का ये एसएमएस मार्केटिंग का टूल चाहिए, इसके ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई हुई थी, तो आप हमें इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। आपको कुछ नहीं करना है, अपना कंटेंट वहाँ पे लिखना है, अपने जितने भी नंबर्स हैं ये डालना है और सिर्फ सेंड एसएमएस पे क्लिक कर देना है। एक वर्चुअल नंबर से आपके जितने भी नंबर्स हैं उन पे मैसेज चले जाएगा। हर एक मैसेज का आपको सिर्फ पंद्रह पैसे का कॉस्ट आएगा, जो कि मार्केट में सबसे लो कॉस्ट है। सातवें नंबर का एक सीक्रेट टूल है जहां से आप अपने खुद का मोबाइल एप्लीकेशन बना सकते हैं। जी हाँ, और ये है सोशल सेलर का ही वेबसाइट बिल्डर। इसी में ही एक फीचर है जिससे आप अपने खुद का मोबाइल ऐप भी बना सकते हो। हमने स्निच की केस स्टडी में देखा था कि उनका 33% ऑर्डर उनके मोबाइल ऐप से होता है। मोबाइल ऐप अगर आपके बिजनेस का है तो आपका रिटेंशन 50% प्लस बढ़ जाता है, क्योंकि बहुत से आपके कस्टमर्स होते हैं वो बार बार आपके पास आके शॉपिंग करते हैं और उसके लिए वेबसाइट एक बहुत सही तरीका नहीं है। मोबाइल ऐप में अगर कोई खोल के ऑर्डर प्लेस करे तो उसको हार्डली 10 से 15 सेकंड का टाइम लगता है। वहीं वेबसाइट पे उसको पहले सर्च करना पड़ेगा, लोडिंग टाइम ज़्यादा होता है, तो बहुत सारे कस्टमर्स ड्रॉप हो जाते हैं। अगर आपको अपने Ecommerce business को स्केल करना है, ग्रो करना है, तो आपके पास एक मोबाइल ऐप होना बहुत ज़रूरी है। इसको एक बार आपका कस्टमर डाउनलोड कर लिया तो इसमें आपका रिटर्न्स टू एक्स बढ़ जाता है। दूसरी, एक बार कोई मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लिया तो आप उसको फ्री ऑफ कॉस्ट नोटिफिकेशन भेज सकते हो। मोबाइल में आपने देखा होगा ना, पुश नोटिफिकेशन आते हैं, उसका कोई पैसा नहीं लगता। ऑन the other hand अगर आप व्हाट्सएप भेजोगे, एसएमएस भेजोगे तो इनके चार्जेस होते हैं। आठवें नंबर में दोस्तों जो टूल है वो डिज़ाइनिंग के काम आता है और ईजिली आप उनसे पोस्ट डिज़ाइन कर सकते हो, एड्स डिज़ाइन कर सकते हो, थंबनेल बना सकते हो, जो भी आपको डिज़ाइनिंग करना है आप कस्टम अपना साइज़ लेके ग्राफिक डिज़ाइन कर सकते हो। और इस टूल का नाम है कैनवा।
कैनवा मैं पिछले छः साल से यूज़ कर रहा हूँ और यकीन मानिए मैंने अपनी यूट्यूब में जितनी भी वीडियोज़ है शुरू शुरू में सौ से ज़्यादा वीडियोज़ का जो थंबनेल है, ये कैनवा पे बनाया है। कैनवा पे ही मैंने बिज़नेस का प्रेजेंटेशन बनाया है, कैनवा पे ही मैंने सारी हर प्रकार की एडिटिंग, अपने बिज़नेस का लोगो भी मैंने कैनवा पे बनाया है। एकदम सिंपल है, कैनवा पे जाओगे आपको ऊपर सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको जो भी बनाना है आप बस टेम्पलेट सर्च करो, उसका टेम्पलेट बना बनाया आ जाएगा। आपको सिर्फ जाना है और थोड़ा बहुत चेंज करना है, बस। कैनवा में हर चीज़ अवेलेबल है। आप अपने हिसाब से अलग अलग टाइप का कलर कर सकते हो, अलग अलग टाइप के टेक्स्ट लिख सकते हो, जो आपको चेंज करना है आप इजीली कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट अपने पोस्ट को डाउनलोड भी कर सकते हो। नौवें नंबर का जो टूल है दोस्तों, ये आपके बहुत काम का है। इस टूल का नाम है जॉकेट। जॉकेट से आप फेसबुक एड्स चलाते हो। बेसिकली क्या करते हो, जॉकेट से आप अपने फेसबुक को कनेक्ट करते हो और आपका पूरा फेसबुक एड्स है जो एकदम ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है वो जॉकेट में एकदम ईजीली आ जाता है। यहाँ से आप पूरा अपने फेसबुक एड्स को मैनेज कर सकते हो। सिर्फ यही नहीं, फेसबुक और गूगल एड्स को दोनों चीज़ों को एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे आप मैनेज कर सकते हो। जो जो इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स और रिपोर्ट्स होती है वो आपको जॉकेट पे इजीली पता चल जाती है और एक बार में आप अपने मल्टीपल अकाउंट्स को भी मैनेज कर सकते हो। अगर आपका एक अकाउंट बैन हो गया तो आप यहाँ से जॉकेट से एक नया एड अकाउंट बाय भी कर सकते हो। तो ये फेसबुक एड्स अगर आप चला रहे हो तो उसके लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है जॉकेट। ये एक एआई प्लेटफॉर्म है जो आपको फेसबुक ऐड को ग्रो करने में बहुत मदद करता है। अब दोस्तों दसवां नंबर का जो टूल प्लेटफॉर्म है उसको मैं पिछले तीन चार साल से यूज़ कर रहा हूँ और ये सोशल मीडिया पोस्ट को ऑटोमेट करने का सबसे बेस्ट तरीका है। सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि सोशल मीडिया में आप रील्स को स्केड्यूल नहीं कर पाते हो, ऑटोमेशन पे पोस्ट नहीं कर पाते हो। ये चीज़ हो सकती है, अब पॉसिबल है बफर के थ्रू। बफर के थ्रू आप क्या कर सकते हो, आप अपनी जितनी भी रील का कंटेंट है, जो भी आपको जिस भी डेट पे पोस्ट करना है, जिस भी टाइम पे पोस्ट करना है, आप वहाँ पे सेव करके रख दीजिए। थंबनेल भी लगा के रख सकते हो और अपना कैप्शन वगैरह भी सारी चीज़ें डाल के रख सकते हो और यहीं से ही आप अपना स्केड्यूल भी कर सकते हो पोस्ट को। उस टाइम पे आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पे आपकी रील्स या आपकी स्टोरीज भी ऑटोमेटिकली पोस्ट हो जाएगी। सो, बफर की लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दिया हूँ, आप जाके इस टूल को भी चेकआउट कर सकते हैं। सो, दोस्तों ये थे दस ऐसे टूल्स और सॉफ्टवेयर्स जो मैं Ecommerce business को ग्रो करने के लिए और मैनेज करने के लिए यूज़ करता हूँ। सारे जितने भी टूल्स दिए हूँ उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। अगर आपको खुद हमसे Ecommerce business के बारे में और ज़्यादा सीखना है तो आप हमारी कंसल्टेंसी सर्विस ले सकते हैं। अगर आपको प्रोजेक्ट डेवलप करना है ई कॉमर्स के रिगार्डिंग तो हमारी चालीस लोगों की टीम है, हम आपके लिए एक प्रॉपर Ecommerce Website और मोबाइल एप्लीकेशन बिल्टअप करके भी दे सकते हैं। अगर आपको सीखना है तो मैं हर एक हफ्ते में अपना एक वेबिनार लेता हूँ online selling, e commerce selling के ऊपर, वो आप नीचे अटेंड कर सकते हैं जो सिर्फ निन्यानवे रुपये का है और इसमें तीन घंटे आपको मैं पूरा Ecommerce business किस तरीके से सेटअप किया जाता है, किस तरीके से ग्रो करते हैं, ये पूरा एजुकेट करूँगा।
तो I hope आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए Social Seller Academy को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में।